मेरे प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। मैं एजाज मंसूरी आपके अपने YouTube channel Iqra English class में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास एट्थ का Lesson 6, जिसका नाम है Measure for Measure, मतलब जैसे को तैसा। बॉक्स में क्या लिखा है देखते हैं। Have you heard of Tenali Raman? क्या आपने तेनाली रामन के बारे में सुना है? सेकंड है what is he famous for, वह किस लिए प्रसिद्ध थे? चलो लेसन स्टार्ट करते हैं। King Krishna Deva Raya was known for his patronage of poets and scholars and he was equally fond of fine arts. King Krishnadev Raya जो हैं वह नॉन यानी जाने जाते थे his patronage of poets and scholars, अपने कवियों और विद्वानों का उन्हें बहुत ज़्यादा अधिक शौक था। He was equally fond of fine arts, और उन्हें फाइन आर्ट्स मतलब चित्रकारी, कलाकृति, चित्र का भी बहुत शौक था। फाउंड ऑफ यानी शौकीन थे वो। वंस, एक बार क्या हुआ, he came to know about a brilliant artist named Raja Varma. एक बार उन्हें एक बहुत ही होशियार कलाकार के बारे में, बहुत ही अच्छे कलाकार के बारे में पता चला जिसका नाम था Raja Varma. He invited Raja Varma to the court. तो ये महाराज कृष्णदेव राय जो थे, राजा थे, इन्होंने राजा वर्मा को कोर्ट यानी अपने महल में बुलाया, इनवाइट किया, है ना, इनवाइट करना यानी बुलाना। एंड और asked him to draw his portrait, और उससे कहा कि तुम मेरा एक चित्र बनाओ। The king was very pleased with the artist. राजा जो था उस कलाकार से बहुत ज़्यादा प्लीज्ड यानी खुश हुआ। व्हेन, जब his portrait was ready, जब उसका चित्र तैयार हो गया तो राजा उस कलाकार से बहुत ज़्यादा खुश हुआ। पोर्ट्रेट यानी चित्र। ये देखिए, ये महाराज राजा जो है कृष्णदेव राय है और इसका जो चि-, ये चित्र जो है यह आर्टिस्ट कलाकार राजा वर्मा ने बनाया है।
इन द पोर्ट्रेट, चित्र में, the majestic and the handsome king seemed to have come alive within the frame, है ना। ये जो चित्र बनाया था आर्टिस्ट राजा वर्मा ने, उसने इतना खूबसूरत और इतना अच्छा चित्र बनाया है कि ये जो राजा था बिल्कुल अलाइव, मतलब जीवित चित्र की तरह ये चित्र दिखाई दे रहा था, बिल्कुल जैसे कि सच्ची की ये, ये चित्र हो, बिल्कुल असली चित्र की तरह, असली फोटो की तरह दिखाई दे रहा था कि बिल्कुल असली में राजा, राजा ही हो, ऐसा चित्र उसने बनाया था, क्योंकि बहुत अच्छा आर्टिस्ट था वो राजा वर्मा। दिस पोर्ट्रेट अपार्ट, इस चित्र के अलावा Raja Varma drew images of prominent character of man and women from the Puranas and so on. इस चित्र के अलावा राजा वर्मा ने और भी कई चित्र बनाए जो कि प्रसिद्ध पात्र थे पुराण के, है ना, पुराण के प्रसिद्ध लोग और वहाँ की महिलाएँ, उसकी महिलाएँ और वहाँ पे जो प्रसिद्ध पात्र थे पुराण में, उनके, उनके चित्र बनाए राजा वर्मा ने। He become well known for his genius, तो वह अपनी ये इस कलाकृति के बारे में बहुत वेल नोन मतलब जाना माने ल, माना जाने लगा, प्रसिद्ध हो गया वो। And close and dear to the king, और वह वो महाराज का बहुत ज़्यादा चहीता बन गया, बहुत ज़्यादा प्रिय बन गया, डियर यानी प्रिय। ओवरवेल्म्ड विद जॉय, इस खुशी में Krishna Dev Rai called the artist and asked him what he wanted. Overwhelmed मतलब बिना किस, बिना कुछ सोचे समझे खुशी में जो कृष्णदेव राय राजा ने उस आर्टिस्ट को बुलाया और उससे कहा कि तुम क्या चाहते हो, व्हाट ही वांटेड, तुम क्या चाहते हो। When Raja Varma did not reply, जब राजा वर्मा ने कुछ उत्तर नहीं दिया, है ना, उसको तो कुछ चाहिए ही नहीं था, लेकिन राजा उससे इतना खुश हुआ था कि उसको इनाम देना चाहता था कि तुम्हें क्या चाहिए बताओ, तुमने इतने अच्छे चित्र बनाए हैं। The king on the spur of generous impulse rewarded him with the chief ministership. तो महाराज ने क्या करा, उस बिना किसी सोचे समझे, on the spur of generous impulse मतलब बिना कुछ सोचे समझे उसको चीफ मिनिस्टरशिप दे दी, मतलब उसको मुख्यमंत्री बना दिया, मुख्यमंत्री पद दे दिया, है ना, रिवॉर्ड यानी उसको दे दिया कि तुम आज से मुख्यमंत्री का पद संभालोगे।
Though Raja Varma was a good man and a brilliant artist, जैसा कि राजा वर्मा एक बहुत अच्छा व्यक्ति था और एक बहुत ही शानदार कलाकार भी था। He had no experience whatsoever of administration, लेकिन उसे जो राजपाट का कोई भी अनुभव नहीं था। Soon everything was thrown into disorder and chaos. जल्दी ही क्या हुआ, सब कुछ अस्त व्यस्त होने लगा, उसके निर्णय जो थे वो गलत होने लगे और वो राजपाट ठीक से संभाल नहीं पा रहा था। बिकॉज क्योंकि ऑफ हिज हेस्टी डिसीजन, उसके जल्दबाजी में लिए गए निर्णय, एंड बैड मैनेजमेंट, और वो चीज़ों को सही तरह से मैनेज भी नहीं कर पा रहा था। ऑफ द स्टेट अफेयर्स, राज्य की जो घटनाएँ और जो भी, जो भी चीज़ें राज्य में घटित हो रही थी उनको संभाल नहीं पा रहा था कि किस तरह से, क्योंकि वो तो एक कलाकार था, उसको राज्य चलाने का नॉलेज ही नहीं था, है ना, राजपाट कैसे चलाया जाता है। तो राजा वर्मा ने, जो कृष्णदेव राय राजा थे, उन्होंने खुश होकर उसको मुख्यमंत्री का पद दे दिया, मुख्यमंत्री बना दिया राज्य का। दो पीपल वर अनहैप्पी, लोग उससे बहुत नाखुश थे। विथ हिज एडमिनिस्ट्रेशन, जिस तरह से वो राजपाट चला रहे थे लोग उससे नाखुश थे। They did not dare to complain to the king, वे राजा से उसकी शिकायत भी नहीं कर सकते थे। बिकॉज क्योंकि the king was very fond of him, क्योंकि राजा का वो बहुत ज़्यादा चहीता था, प्रिय था। The elders of the town finally approached and sought Tenali Raman's help. जो गांव के जो बुजुर्ग लोग थे वो उन्होंने अंत में क्या करा, तेनालीराम के पास पहुंचे, अप्रोच की, वहां पर पहुंचे और तेनालीराम की मदद मांगी। साउट यानी मांगना, तेनालीरामन हेल्प यानी तेनालीरामन की मदद। इन गेटिंग रिड ऑफ मतलब गेटिंग रिड ऑफ मतलब छुटकारा पाने के लिए, the new and inept chief minister, इस नए और ना समझ मुख्यमंत्री, मतलब इसको राजपाट की कुछ समझ नहीं है फिर भी इसको मुख्यमंत्री बना दिया गया, तो इससे छुटकारा पाने के लिए वह अब तेनालीरामन के पास गए गांव के बुजुर्ग लोग। तेनालीरामन एश्योर्ड देम, तेनालीरामन ने उन्हें भरोसा दिलाया गांव के लोगों को, I shall soon find harmless way to remove the artist from the chief ministership, मैं जल्दी ही इसका कोई हल ढूंढ लूँगा कि जो जो आर्टिस्ट है, कलाकार है, इसको मुख्यमंत्री पद, पद से हटाने के लिए जल्दी ही कोई इसका एक हल ढूंढ लूँगा। आगे देखते हैं।
After a few weeks Tenali Raman invited the king. कुछ हफ्तों के बाद तेनाली रामन ने राजा को इनवाइट किया। The queen and some courtiers to his house for lunch, है ना। तेनाली रामन ने किंग यानी कृष्णदेव राय राजा को, महारानी को और कुछ दरबारी लोगों को अपने घर पर लंच यानी भोजन के लिए आमंत्रित किया। Meanwhile he found a very good carpenter, है ना। इसी दौरान, मीनवाइल यानी इसी दौरान उसने एक बहुत ही अच्छे कारपेंटर, मतलब जो लकड़ी वगैरह का काम करते हैं, बढ़ई, बढ़ई बोलते हैं हिंदी में, जो भी, अ, कुर्सी वगैरह, अ, टेबल वगैरह बनाते हैं और लकड़ी के फर्नीचर वगैरह बनाते हैं, उसको कारपेंटर बोलते हैं। तो इसी दौरान तेनाली रामन ने एक बहुत अच्छे कारपेंटर को ढूंढ लिया। And put him on the job of preparing a sumptuous feast for the king, और उसको महाराज के लिए शाही दावत या शाही खाना बनाने के लिए काम पर लगा दिया। स्टम्प्टस फीस्ट यानी शाही दावत, शाही खाना। The king and others sat for lunch and at Tenali Raman's order, है ना। फिर तेनाली रामन ने आदेश दिया तो सभी राजा और जो सभी लोग थे वो लंच के लिए बैठ गए। सिट यानी बैठना, सेट यानी बैठ गए, सेकंड फॉर्म है सिट का। The carpenter began serving them, है ना, जो बड़ा ही था उन्होंने सबको खाना सर्व किया। As soon as they put the first morsel of the food in their mouth, जैसे ही उन्होंने पहला निवाला अपने मुंह में डाला, एज सून एज यानी जैसे ही, दे पुट मतलब, अ, उन्होंने डाला, the first morsel of the food खाने का पहला निवाला, इन देयर माउथ अपने मुंह में, सभी लोगों ने जैसे ही पहला निवाला डाल लिया मुंह में खाने के लिए, the people began to pant and rasp, तो उन जो लोगों है, लोग थे उनका बहुत ज़्यादा मुंह जलने लगा। Asking for water again and again, वह बार बार पानी ही पानी मांग रहे थे, है ना। इतना जल्द, इतना तीखा खाना था कि उनका बहुत ज़्यादा मुंह जलने लगा और वो बार बार पानी मांगने लगे। Soon after tasting the food, खाना, अ, टेस्ट करने के बाद, the king realised that food was badly cooked and was unbearably hot. He was livid. खाना चखने के बाद राजा को रियलाइज देने एहसास हुआ कि जो, अ, खाना था वो बेडली कुक्ड, बहुत ही बुरी तरह से पका हुआ था, एंड अनबियरेबली हॉट, और बहुत ज़्यादा तीखा और बहुत ज़्यादा गर्म भी था।
He was livid. Raman who has cooked this food, है ना। तो राजा जो थे वो, वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हुए, बहुत ज़्यादा लाल हो गए गुस्से से। He was livid मतलब गुस्से से लाल पीले हो गए और उन्होंने क्या कहा, Raman who has cooked this food, Raman यह खाना किसने पकाया है। Do you want us all to suffer and die by eating this horrible food, क्या तुम हमें इस भयानक खाने को खिलाकर हमें मारना चाहते हो क्या, है ना। हॉरिबल यानी भयानक, फूड यानी खाना, डाई यानी मारना चाहते हो क्या। In his usual humble way Tenali Raman said, Tenali Raman ने बहुत ही विनम्र तरीके से कहा, हम्बल वे ने विनम्र तरीके से, I beg your majesty forgiveness, महाराज मैं आपसे क्षमा माँगता हूँ, है ना। आई बेग, ये आप एप्लीकेशन में भी लिखते हैं, आई बेग टू से, विनम्र निवेदन है कि, है ना। तो आई बेग मतलब ये क्षमा मांग रहे हैं। योर मैजिस्ट्री फॉरगिवनेस मतलब महाराज मुझे क्षमा कर दो, मैं आपसे क्षमा माँगता हूँ। Then he showed the carpenter to the king, ऐसा कहते हुए तेनाली रामन ने जो कारपेंटर था बढ़ई उसको राजा के सामने पेश किया। I have never come across such an excellent carpenter and I have put him on the job of cooking the lunch for today's feast. I have never come across such an excellent carpenter, मैंने इतना अच्छा बढ़ई कभी नहीं देखा आज तक। And I have put him on the job of cooking the lunch of today's feast, और मैंने आज के इस शाही भोजन के लिए इसको खाना पकाने के लिए रख लिया। The king began laughing loudly, तो राजा यह बात सुनकर बहुत जोर से हंसने लगा। Have you lost all sense Raman, क्या तुम पागल हो गए रमन, तुम्हें, तुम में इतना भी दिमाग नहीं है कि a good carpenter should be employed to work on wood not on food. एक अच्छा जो कारपेंटर है, बढ़ई है, वह वुड यानी लकड़ी के काम के लिए उपयुक्त रहता है, ना कि खाना बनाने के लिए। How did you get this funny idea, तुम्हें यह बेतुका सा फनी आइडिया कैसे आया? Tenali Raman asked the king courteously. Tenali Raman ने राजा से बहुत उत्सुक होकर पूछा, Lord Maharaj, if an artist can become a chief minister, can't a carpenter become a cook? महाराज, यदि एक आर्टिस्ट यानी कलाकार एक मुख्यमंत्री बन सकता है तो एक कारपेंटर यानी बढ़ई, खाना पकाने वाला कुक क्यों नहीं बन सकता? The king at once understood that Tenali Raman got a carpenter to make him realize his error in making Raja Varma the chief minister. The king at once understood, राजा उसी वक्त समझ गए दैट की Tenali Raman got a carpenter to make him realize his error in making Raja Varma the chief minister, कि तेनाली रामन ने इस बढ़ई को खाना बनाने के लिए काम पे इसलिए लगाया ताकि वह मुझे मेरी गलती का एहसास दिला सके कि मैंने जो एक आर्टिस्ट था राजा वर्मा उसको मुख्यमंत्री बनाकर गलती की है, है ना। तो ये राजा महाराज कृष्णदेव राय को ये रियलाइज करवाना चाह रहे था तेनाली रामन, है ना, अपनी गलती का एहसास दिलवाना चाह रहे थे कि महाराज आपने गलत डिसीजन लिया है। The king was saved the embarrassment of removing Raja Varma from the post. इस, इस प्रकार जो राजा ने राजा वर्मा को उस पद से हटा दिया, मतलब उसको मुख्यमंत्री पद से हटा दिया। बिकॉज, क्योंकि when Raja Varma came to know about the awkward incidents at Raman's house, he immediately resigned from his post. जैसे ही राजा वर्मा जो कलाकार था, आर्टिस्ट था, उसको इस ऑकवर्ड इंसिडेंट्स, इस घटना के बारे में जैसे ही पता चला जो रामन, तेनाली रामन के घर पर घटित हुई थी, he immediately resigned from his post. उसने तुरंत ही अपने पद से उसी वक्त इमीडिएटली यानी तुरंत ही रिजाइंड यानी इस्तीफा दे दिया। लेटर, बाद में, राजा वर्मा टोल्ड तेनाली रामन, राजा वर्मा ने तेनाली रामन से कहा दैट कि he was happy to remain an artist, कि वह एक कलाकार रहने में ही खुश है। आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर कर चैनल को Subscribe कर दें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए आपका अपना यूट्यूब चैनल Iqra English class.